चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूं दाद,खाज,खुजली का घरेलू इलाज। दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपने दाद,खाज,खुजली से, चाहे आपकी दाद,खाज,खुजली कितनी भी पुरानी हो, 20 साल पुरानी हो, 10 साल पुरानी हो, 5 साल पुरानी हो या फिर 1 साल पुरानी हो, आज का जो मैं घरेलू नुस्खा आपको बताने जा रही हूँ, इस nuskhe से आपकी दाद,खाज,खुजली 101% सही होगी। आप ना माने तो आजमा करके ज़रूर देखें, एक बार आजमा करके ज़रूर देखें मेरे पे विश्वास करके। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं वीडियो की ओर। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में फेसबुक पर व्हाट्सएप पर शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलते हैं वीडियो की ओर। तो दोस्तों, सबसे पहली सामग्री यहाँ पर हमें चाहिए, ये है नीम का तेल। नीम का तेल आपको मार्केट में पंसारी की दुकान पर भी मिल जाएगा। मैंने ये नीम का तेल घर पर ही तैयार किया है। तो ये देखिए, शुद्ध चीज़ तो शुद्ध चीज़ ही होती है। आप चाहे तो घर पर तैयार कर लें या फिर आप मार्केट से ले लें पंसारी दुकान से। तो यहाँ पे मैंने करीबन एक चम्मच नीम का तेल ले लिया है। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि फंगल इन्फेक्शन के लिए नीम का तेल बहुत ही अच्छा होता है। अब यहाँ पे हम दूसरी सामग्री यहाँ पे लेंगे, क्या है, ये है कपूर। ये कपूर कौन सा है, पूजा वाला, जो हम पूजा में कपूर जलाते हैं वो वाला कपूर आप ले लें। तो इस तरीके का कपूर, कपूर आपकी टेबलेट टाइप में भी आती है और इस टाइप में भी आती है। तो आप कपूर का बना लीजिए पाउडर। तो यहाँ पे हमें ये देखिए, मैंने ऑलरेडी पाउडर बना करके रखा है। तो करीबन आप 1 टीस्पून इसमें कपूर का पाउडर डाल दीजिए। अब इसके बाद में दोस्तों, जो ये नुस्खा है, ये जो कपूर मैंने डाला है, इससे आपके जो दाद,खाज में जो खुजली पड़ती है, जलन पड़ती है, ये तुरंत ख़त्म करेगा। यानी कहने का मतलब है then there आपकी जो खुजली होती है, जो जलन होती है दाद में, वो ख़त्म करेगा ये। आप बस पहली बार ही लगाइए, आपको इतना ठंडक महसूस होगा, इससे आपकी खुजली और जलन तुरंत आराम मिलेगा आपको। तो दोस्तों, आप मेरा विश्वास मान करके इस nuskhe को आप ज़रूर ट्राई करना अपने दाद,खाज,खुजली पर। तो चलिए, अब इसमें हमें सामग्री कौन सी चाहिए, इसमें हमें अब तीसरी सामग्री चाहिए, ये aloe vera gel. Aloe vera gel अगर आपके पास में जो पत्ती वाली होती है, आपके पास गमले में लगा हो तो आप वो ले लें, ताज़ा एलोवेरा उसका जेल निकाल लें, या फिर आप किस मार्केट से किसी अच्छी कंपनी का, मैंने यहाँ पे पतंजलि का एलोवेरा जेल लिया है, आप चाहें तो पतंजलि का ले लें, अगर आप चाहें तो आप कोई भी अच्छी कंपनी का ले लें। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे one teaspoon aloe vera gel भी डाल दिया है। अब यहाँ पे तीनों सामग्री को अच्छे से आपको करना है मिक्स। ये तीनों चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, बहुत ही ज़्यादा मतलब आपको ऐसे फ़ायदा करेंगी कि आपको मार्केट की क्रीम जो आप लगा, लगाते हैं ना दाद,खाज,खुजली में, वो आपको स्थायी रूप से फ़ायदा नहीं करेगी। आप इसको ज़रूर ट्राई करना। ये आपके जो इन्फेक्शन हो जाता है, जो दाद,खाज,खुजली होती है, इन्फेक्शन होता है, ये बैक्टीरिया को मारेगा। बस आप इसको ट्राई करना। तो इसको इन देखिए आप, इसका कलर चेंज हो चुका है। आपको इतने अच्छे से मिक्स करना है, यानी कपूर भी अच्छे से घुल जाए। कहने का मतलब है तीनों चीज़ें अच्छे से घुल जाएं, आपस में मिल जाएं। अब आपको लगाना कैसे है, आपके जहाँ कहीं भी दाद,खाज,खुजली है, इन्फेक्शन है, उस जगह को आप सबसे पहले पानी से क्लीन करिए। कोई सूती कपड़ा लीजिए और पानी से उस जगह पे क्लीन करिए। और क्लीन करने के बाद में, यानी कि साफ करने के बाद में, इस रेमेडी को, इस nuskhe को वहाँ पर लगाइएगा। आपको ये लगाना कब है, आप इसको रात में सोने से पहले लगा लीजिए। रात में, क्योंकि दिन में आप इसको नहीं लगा सकते। आप, आपके पास अगर टाइम हो तो इसको दिन में भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि रात ही में लगाना है। जब आपके पास टाइम हो उस टाइम आप लगा लें। तो अगर आप रात में सोने से पहले इसको लगाएंगे तो रात भर इसको ऐसे ही लगा रहने दीजिए। दाद,खाज,खुजली की जगह पर इसको रात भर ऐसे ही लगा रहने दीजिए और सुबह आप इसको पानी से साफ कर लीजिए। ऐसा आप लगातार 8 से 10 दिन तक लगातार करिए, आपकी दाद,खाज,खुजली जड़ से ख़त्म हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को subscribe कर लेना। मैं मिलती हूँ वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।